तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि कोरोना वाइरस का गंभीर असर इंसान के ठीक होने के बाद भी PTSD यानि कि Post Traumatic Stratus Disorder की रूप में देखने को मिल सकता है यानि कि जिन मरीजों ने अस्पताल में समय गुजारा है उन्हें बहुत डरावनी सिती का सामना करना पड़ेगा कोरोना वाइरस से दुनिया भर में हाहाकार मचा हुआ है विश में 1.4 लाग से भी ज्यादा केस अब तक सामने आ चुके है पिछले 6 महिने से इस वाइरस से दुनिया तरस्थ है लेकिन इसका इलाज अब तक नहीं मिल सका है और कब तक इसकी वैक्सीन बनेगी इसका जवाब अब तक किसी के पास नहीं है लेकिन इस बीच डॉक्टर्स ने कोर्ना वाइरस के गंभीर प्रभाव की चिताबनी दी है एक्सपर्स का कहना है कि कोर्ना वाइरस से कंभी रूप से बीमार होने वाले कोर्ना मरीजों की PTSD यानी Post Traumatic Stress Disorder के लिए स्क्रीनिंग की जाना जरूरी है क्योंकि कोर्ना से कंभी रूप से बीमार जिन लोगों का ICU में इलाज किया जाता है उन्हें PTSD से सबसे अधिक खत्रा है PTSD कैसी मांसिक स्थिती होती है जो आम तोर पर दुरगटना या बेहत बुरी स्थिती का सामना करने के बाद मरीजों में देखने को मिलती है जिन मरीजों ने अस्पताल में समय गुजारा है उन्हें बहुत दरावनी स्थिती का सामना करना पड़ सकता है उन्हें लंबे वक्त के लिए दिक्कते हो सकती है तना उसे जुड़ी मांसिक समस्याओं का वे सामना कर सकती है इस डिसॉर्डर से पीडित होने पर व्यक्ती चिर्चड़ा हो जाता है उसके कागरता की शमता प्रभावित होती है जिससे समानने चीजे करने और सोचने में उसे परिशानी होती है कई स्थितियों में व्यक्ति खुद को नुकसान पहुचाने की भी कोशिश करता है ताकि वे घटना वो उससे जुड़ी यादों से छुटकार पास लखे डिसॉर्डर के कारण व्यक्ति को सोनी में दिक्कत आने लगती है क्योंकि उसके दिमाग में लगातार घटना संबंदी विचार चलते रहते हैं जिससे मानसिक सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ता है ये उसे डिप्रेशन की स्तिधी में भी पहुचा सकता है प्रिटेन की प्रमुक स्वास्ते एजेंसी एनेचेस ने कहा है कि हॉस्पिटल में इलाज के बाद ठीक होने वाले मरीजों को पॉल्व अप अपॉइंट्मेंट के लिए बुलाया जाएगा उन्हें साइकोलोजिकल सपोर्ट भी दिया जाएगा इस बिमारी का इलाज मनोवे ज्यानिक द्वारा ही किया जा सकता है कोर्ना वाइरस का असर इसके खत्म होने के बाद भी लंबे समय तक देखने को मिल सकता है पीडित व्यक्ति को ठीक होने के बाद भी मानसे किस्तिती से गुजरना पड़ सकता है ऐसे में व्यक्ति का परिवार और उसके खास दोस्ती उसे ठीक होनी में मदद कर सकते हैं किसी भी ऐसे शक्स से हीन भावना ना करें और खास ख्याल रखें Special Days, Total News